नमस्कार नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है शुरू करते हैं हम लोग का आज का कोशन एंसर आज पहला प्रशन पूर प्रधार मंत्री पीवी नर्सिमा राओ का पहला नाम क्या है इसका पूरा नाम है पामला पर्थी वेंकट नर्सिमा राओ और पीवी नर्सिमा राओ जी सत्रा भाषा बोल सकते थे उन्यसो एकटर में वे आंदर प्रदेश के चिप पिनिस्टर बने थे फ्रेंड से कौन बने राओ करणपती के तेरी के लिए के बीसी बुक है और एट नाइन सिक्स नाइन जीरो टू आन सेवे नान सेवन यह वाट्सअप नमबर है इससे वाट्सअप कर सकते हैं अगर ल अगला प्रशन है पीबी नर्शिमा राओ के पिता का क्या नाम था ए सिता रामा राओ बी अवतार नारायन सी क्रिश्न विहारी वाज़ पे डी डोटे गोड़ा इस कंसर है सिता रामा राओ उनके पिता सिता रामा राओ और उनके माता रुकमा बाई प्रश्न बचपन में पामला पर्थी रंग्सराओ और और रुक्मीन अम्मा ने जोड लिए। चाल्यूड हुआज एडाप्टेड बाई पर्मलापर्थी रंगा राव एंड रुकमीना अम्मा तो किनको इन्होंने गोद लिया था यह चावधिर चरान सिंग भी पीवी नर्शिमा राओ सिलाल बादो शास्त्री दी मुलार्जी देशाइव कि अ कि स्का भी अनसर पीवी नर्शी मारा रोसी पूरा वीडियो पीवी तो थिम्रार चिंद है तो यह पीवीन सिलाल परदय और जावजा है चब छोटे पी वी नर्शिमा राव कौन सी पत्रिका का संपाधन क्यारी के थे ये इंडिय टुड़े भी काकतिया पत्रिका सी कर्मा विरा डी मनोर्मा ये इस कैंसर भी काकतिया पत्रिका अपने दूर के चचेर भाई पाउनापर्ति सदर राव के साथ राजा नरेंदर और डेवुल पल्ली दामदार राव के साथ इन्हों ने पीवी ने यानि पीवी नर्शिमा राव जी ने काकतिया पत्रिका का इस संपादन का इकिये थे तेल्गु पत्रिका है सब्ताहिक अगला प्रश्न है इन में से कौन सदर्शिव राव के साथ जय विजय कलम नाम से काकतिया पत्रिका में लिखता था इस कांसर है सी पीवी नर्शिमा राव सदर्शिव राव जी के साथ नर्शिमा जी कागतिया पत्रिका में लिखते थे जय विजय उपनाम से लिखते थे अगला प्रश्न उनिस्वी कानबे के जनरल इलेक्शन में पीवी नर्शिमा राव भाग नहीं लिए थे बाद में वेकी संसत छेतर से चुना लाड़े और उनके प्रात मतों के जीत का जो अंतर था गिनिज वाल रिकोर्ड में शामिल हो गया था यह फुलपूर भी बारामपूर सी मन्थानी डी नंदियाल इसका अंसरे डी नंदियाल तो ऐसे हुआ था ना कि नर्शिमा राव जी सन्यास ले लिए थे पिर अचानक सीज़ा राजीव गांदी जी का जो देहांत हुआ तो इसलिए फिर से राजिंती माय लेकिन इस वीका अंदियाल से चुनाव लड़े संसद में जाने के लिए तो पांच लाख वोटो कंदर से जीते थे उस समय जो उनकी जीत थी और गिनिज बूक आफ वाल्लिकॉर्ड में दर्ज हो गई थी कीस जारली मकडी का नाम उसके मेटिंग के बाद नर को मार कर खा जाने का आदत के कारण पड़ा है ये येलो सेक स्पाइडर बी वूल्फ स्पाइडर सी बलाक वीडो डी ब्राउन रिकलूज स्पाइडर स्कैंसर है सी बलाक वीडो फ्रेंड्स लाइक कर दीजे वीडियो को अगला प्रेशन है इस तंधारियों में डाइफ्राम और गर्दान के बीच के शरीर के छेतर को क्या का जाता है वाट इज कॉल्ड दा बोड़ी बीट्विट्विन दा डाइफ्रेम और नेक इन मैमल्स ए गलोटिज बी लेरिंग सी अब्डॉमेड डी थोरेक्स स्कांसर है डी थोरेक्स गरदन के डाइफ्रेम और डाइफ्रेम और इनिच हाती के पास उता है वहाँ से गरदन के निचे तक का बीच के सरी के जो हिस inhaled क 27 जूपकला भाग है डी उसको थोरेक्स बोलते हैं किस अफ्रिकी जानवार के नाम का अर्थ नदी का घोड़ा है वीच अफ्रिकन अनिमल्स नेम मिन्स रिवर होड्स याना कॉंड़ा भी क्रोकोडाइल सी जेबरा डी हिप्पोपोटेमस स्कैंसर है डी हिप्पोटेमस फ्रेंड से इबुक जरो लिजेगा बहुत चुने है प्रेश्ण इंपोर्टेंट प्रेश्ण दिये हैं और पिछला साल आप लोगों ने देखा तो बहुत प्रेश्ण आ रहे थे पिछला साल वाला इबुक से वाटसब कीजेगा अगर आप पहली बार देख रहे तो हमारा साथ जूड़ जाईए सब्सक्राइब कर लिए चैनल को कौन बनेगा करोपती के तहरी करने के लिए और जल्द मिलेंगे अगला वीडियो में बहुत बहुत धेने बाद तमस्कार